Hello everyone, good evening, welcome to GK by Gurjit ma'am YouTube channel. कैसी चल रही है आप सभी की प्रिपरेशन? आई होप अच्छी चल रही होगी एज़ पर योर रिस्पॉन्स। और आज paper1 के लिए वीडियो नंबर 9 रहेगी। 8 वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी हैं, 8 वीडियो paper1 के लिए और 8 ही paper2 के लिए, और 5 जो है वो थ्योरी क्लासेस अपलोड हो चुकी हैं। जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं, जो फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं, वो चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर वीडियोस देख सकते हो और वहाँ से अपना जो सिलेबस है वो कवर कर सकते हो। और आज भी जैसे, अ, कैंडिडेट के कमेंट आते रहते हैं कि paper1 के लिए क्या सिलेबस रहेगा। देखिए, मैंने पहले भी कई वीडियोस में बताया है, जो paper1 रहेगा वो करंट इशू बेस रहेगा, यानी कि करंट के कोई भी इशू है, चाहे वो साइंस से है, चाहे टेक्नोलॉजी से है, चाहे वो सिविक्स का है, जियो का है, या फिर कोई इंटरनेशनल कोई current affairs है, तो उसी के ऊपर बेस रहेगा। तो आप उसके ऊपर फोकस कीजिए जो paper1 के लिए है। और आज की जो वीडियो रहेगी, आपका कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, चाहे कोई स्टेट का है, चाहे आपका कोई सेंटर का है, तो सभी के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है। कोशिश कीजिएगा कि वीडियो को एंड तक देखें और जो एक्सप्लेन किया जाता है वो साथ-साथ नोट करते जाइए। और एक और इम्पोर्टेंट बात थी, जो, अ, कैंडिडेट हैं उनके काफ़ी जो कमेंट आते हैं किसके रिगार्डिंग एग्ज़ाम के, कि एग्ज़ाम की डेट कब अनाउंस होगी। देखिए, एग्ज़ाम की जब डेट अनाउंस होगी वो bpsc खुद करेगा। सबसे पहले तो आप ये देखें, क्या आप एग्ज़ाम के लिए रेडी हो, आपका सिलेबस कवर हो चुका है, कितना सिलेबस आपका कवर हुआ है, कितनी आपने प्रैक्टिस की है, तो पहले आप उसके ऊपर फोकस कीजिए। एग्ज़ाम जब भी होगा वो अनाउंस हो जाएगी डेट, तो उससे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की video. First question is, first question is, अ, सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस किस राज्य द्वारा शुरू की गई? In which state of India ambulance for road, uh, road animals has been started? Option A है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है गुजरात, ऑप्शन सी है दिल्ली, ऑप्शन डी है महाराष्ट्र, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. Question number first है, yes answer is A, Tamil Nadu. किस स्टेट ने शुरू की है? तमिलनाडु ने शुरू की है। और तमिलनाडु में इसकी शुरुआत ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया द्वारा इंटर एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन और फोर पाव के सहयोग से शुरू की गई है। और किसने इसको इनोग्रेट किया है? मद्रास हाई कोर्ट के जस्टिस अनीता, डॉक्टर अनीता सुमंत ने इसका शुभारंभ किया है। और इससे क्या बेनिफिट होगा कि जो सड़क पर, सड़क पर जो घूमते रहते हैं एनिमल, यानी कि कोई एक्सीडेंट की वजह से या फिर कोई बीमारी की वजह से, तो उनका ट्रीटमेंट हो सकता है इस एम्बुलेंस की हेल्प से। And next question is, निम्न में से किस मंत्रालय और गूगल ने ऐप, ऐप स्केल एकेडमी कार्यक्रम के तहत 100 भारतीय स्टार्टअप को प्रशिक्षित करने की घोषणा की है? Which of the following ministry and Google have announce to train 100 Indian startup under app scale academy programme? Option A है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन बी है जनजातीय मंत्रालय यानी कि ministry of tribal, option C है इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ministry of electronic and information technology, and option D है महिला बाल विकास मंत्रालय ministry of women and child development, option E है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर सेकंड है। और जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो आपने अच्छे से नोट करना है और जो की पॉइंट होते हैं वो साथ साथ आपने नोट करते जाना है। यस, क्वेश्चन नंबर सेकंड है and answer is C. Answer is C, ministry of electronic and information technology. And next question is, वर्ष 2025 तक, 25 तक देश के सभी परमाणु ऊर्जा संयंत्रों को बंद करने की घोषणा किस देश ने की है? Which country has announce the closure of all nuclear power plant in, in the by the year 2025? Option A है जापान, ऑप्शन बी है जर्मनी, ऑप्शन सी है ब्राजील, ऑप्शन डी है बेल्जियम, ऑप्शन डी है none of the above and more than one of the above. Yes, question number third है and answer is, yes quickly answer me, answer is D, Belgium. Belgium, uh, government ने फैसला लिया है कि 2025 तक देश के सभी 7 न्यूक्लियर रिएक्टर प्लांट जो है वो बंद किए जाएंगे और 2030 तक, अब जो 2025 तक किसने, बेल्जियम ने डिसीजन लिया है। और अगर क्वेश्चन आता है कि 2030 तक कौन-कौन से देश परमाणु रिएक्टर को बंद करने की प्लानिंग में है, बेल्जियम फर्स्ट है एंड जर्मनी है, स्पेन है और स्विट्जरलैंड है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव के बारे में कौन सा कथन सत्य है? Which statement is true about the Kanya Shiksha Pravesh Utsav? Option A है यह अभियान अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च 2022 को चलाया गया। This campaign was launch on international women's day on March 8 2022। महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा शिक्षा मंत्रालय और यूनिसेफ के सहयोग से शुरू किया गया। Launch by the Ministry of Women and the Child Development in collaboration with the Ministry of Education and UNICEF. Option C है इस अभियान का उद्देश्य स्कूल में किशोरियों जो 11 से 14 वर्ष की संख्या में नामांकन और प्रतिधारणा को बढ़ाना है। The objective of this campaign is to increase the enrolment and retention of adolescent girls 11 to 14 years in school. Option D है all of the above, option E है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me question number 4 है, जल्दी से आंसर दीजिए।
Question number 4 है and answer is D. Answer is D, all of the above. सारी जो स्टेटमेंट्स है वो करेक्ट है। और अगर हम बात करते हैं कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव, इसे देखो 8 मार्च 2022 को चलाया गया है और कौन-कौन से मंत्रालय की हेल्प से, बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय और यूनिसेफ का ये जॉइंट वेंचर है। एंड और इसका पर्पस क्या है, इस अभियान का उद्देश्य स्कूल की किशोरियों जो 11 से 14 वर्ष की जो मतलब जो गर्ल्स है वो स्कूल छोड़ चुकी हैं, स्कूलों में उनकी संख्या को बढ़ाना और उसको रिटेन करना। और एक ये राष्ट्रव्यापी अभियान है। और अगर हम बात करते हैं इस अभियान को, ये अभियान मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और महिला बाल विकास मंत्रालय की साझेदारी में चलाया जा रहा है और इस अभियान को बी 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 पी योजना के हिस्से के रूप में लागू किया है, यानी कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के हिस्से के रूप में इसे लागू किया है। And next question is climate preneurship क्या है, यानी कि क्लाइमेट जो एंटरप्रेन्योर क्लाइमेट प्रेन्योरशिप क्या है। ऑप्शन ए है जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए क्लाइमेट प्रेन्योरशिप सामाजिक उद्यमिता का एक रूप है। Climate nurturing the form of the social entrepreneurship to the fight climate change. Option B है क्लाइमेट प्रेन्योरशिप एक रोबोट है, यानी कि जो सी ऑप्शन है क्लाइमेट प्रेन्योरशिप एक सैटेलाइट है, यानी कि उपग्रह है। ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 5 है and answer is A. Answer is A, climate nurturing is a form of social entrepreneurship to fight climate change, यानी कि वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने पर्यावरण पर एक विशेष कार्यक्रम ओनली वन अर्थ का आयोजन किया था और इस कार्यक्रम में बढ़ते प्रदूषण की समस्या पर विचार किया गया। और भारत जो है इसके ऊपर एक टैगलाइन की अगर हम बात करें, भारत अपशिष्ट से ऊर्जा, यानी कि जो वेस्ट है उससे एनर्जी, और अपशिष्ट से धन, यानी कि जो वेस्ट है उससे क्या है, जो करेंसी है या फिर जो पैसा है वो जनरेट करेगा, ये इसका फोकस रहेगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस मंत्रालय ने महिलाओं के लिए उद्यमिता प्रोत्साहन अभियान समर्थ लॉन्च किया है? Which ministry has launch the entrepreneurship entrepreneurship of campaign Samarth for women? Option A है केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय, यानी कि union ministry of micro small and medium enterprises. Option B है इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ministry of electronic and information technology. Option C है रक्षा मंत्रालय, यानी कि ministry of defence. Option D है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ministry of women and child development. Option E है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 6 है एंड क्विकली आंसर मी, जल्दी से आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर 6।
Yes, answer is A. Answer is A, Union Ministry of Micro and Small and Medium Enterprises. अगर हम बात करते हैं इस अभियान की, यानी कि समर्थ जो अभियान है, सेवन मार्च को एमएसएमई उद्योग मंत्री नारायण राणे ने महिला दिवस के अवसर पर महिलाओं को सौगात दी है। महिलाओं को एम्प्लॉयमेंट के अवसर प्रदान करेगा और एमएसएमई जो मिनिस्ट्री है उसके द्वारा मुफ्त कौशल विकास कार्यक्रम यानी कि जो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम होते हैं उसमें ट्वेंटी परसेंट जो सीट होगी वो किसके लिए होगी, महिला उद्यमियों के लिए होगी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी प्रतिमा जिसका अनावरण जल्द ही बिहार के बोधगया में होने वाला है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Largest statue of Lord Buddha to be unveiled soon in Bodh Gaya, Bihar. Which of the following statement is false? Option A है यह प्रतिमा बोध गया के जानी बीघा गांव में बनाई जा रही है। This statue is being built in Jani Bigha village of Bodh Gaya. Option B है इस मूर्ति का निर्माण बुद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन द्वारा 2019 में शुरू किया गया। The construction of this statue was started by Buddha International Welfare Mission in 2019। And option C है इस प्रतिमा को कोलकाता के मशहूर मूर्तिकार मिंटू पोल बना रही है। This statue is being made by Kolkata's famous sculptor Mintu Paul. Option D है इस मूर्ति के निर्माण में फाइबर ग्लास का प्रयोग हो रहा है। Fibre glass is being use in the making of the this idol. Option E है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. Question number seven है एंड आंसर इज यस, हाँ जी, यस, जल्दी से बताएं। क्वेश्चन नंबर सेवन है and answer is D, answer is E, none of the above. जितनी भी स्टेटमेंट्स है सारी करेक्ट हैं इसमें, और यहाँ से आपके फोर क्वेश्चन और बन जाते हैं। यानी कि अगर आपके पास आता है कि इस ये जो प्रतिमा है महात्मा बुद्ध की किस गांव में बनाई जा रही है और किस वेलफेयर मिशन ने बनाया जा रहा है इसको, और किस मूर्तिकार ने बनाया है और किस फाइबर का या फिर ग्लास का यूज़ कर रहे हैं इसमें, तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। इसके अलावा जो एक्स्ट्रा पॉइंट है, इस स्टैचू की जो लंबाई है वो कितनी है, हंड्रेड फीट है, और हाइट कितनी है इसकी, थर्टी फीट है, और चौड़ाई की अगर हम बात करें ट्वेंटी फोर फीट है। और ये जो मूर्ति है महात्मा बुद्ध की वो शयन मुद्रा में बनाई जा रही है और इसी मुद्रा में महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी और अपना अंतिम संदेश भी महात्मा बुद्ध ने इसी मुद्रा में दिया था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में समाचार पत्रों में रही सिल्वर परियोजना लाइन का संबंध किस राज्य से? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको अच्छे से आपने नोट करना है।
Which state is related to the Silver Line project which was recently in the national newspapers? Option A है कर्नाटक, ऑप्शन बी है तेलंगाना, ऑप्शन सी है केरल, ऑप्शन डी है तमिलनाडु, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 8 है and answer is C, Kerala. किससे रिलेटेड है सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट? केरल से। और ये जो प्रोजेक्ट है वो चर्चा में क्यों है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है? ये एक ऐसी सेमी हाई स्पीड प्रोजेक्ट है और किसका है? केरल का। ये केरल राज्य का जो उत्तरी छोर है जिसे क्या बोलते हैं? कासरगोड, जगह का क्या नाम है? कासरगोड को दक्षिणी छोर तिरुवनंतपुरम से जोड़ता है। और ये केरला और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का जॉइंट वेंचर है। किसका है? केरला और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का जॉइंट वेंचर है। और अभी जो है, जो, अ, केरल है उसके नॉर्थ छोर से जो साउथ छोर है उसकी जो लेंथ है उस मतलब उस डिस्टेंस को पूरा करने में टाइम कितना लगता है? 12 घंटे। बट इस प्रोजेक्ट के बाद ये 4 घंटे से भी कम इसमें टाइम लगेगा। और इस ये जो प्रोजेक्ट है वो कब तक पूरा होगा? 2025 तक। ये जो एक्स्ट्रा पॉइंट होते हैं आप साथ-साथ नोट करते जाइए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत में W H O global centre for traditional medicine की स्थापना निम्न में से स्थान कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सत्य है? Consider the following statement on the establishment of W H O centre for traditional medicine in India, which statement is true? Option A है इस, अ, W H O G C T M की स्थापना आयुष मंत्रालय के तहत गुजरात के जामनगर में की जाएगी, बिल्कुल सही है। यह दुनिया भर में पारंपरिक चिकित्सा के लिए पहला और एकमात्र ग्लोबल आउटपोस्टेड वैश्विक केंद्र होगा, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। केंद्रीय मंत्री मंडल ने W H O global centre for traditional medicine की स्थापना को मंजूरी दी है। एंड ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. So answer is D, उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव जो स्टेटमेंट्स हैं वो सारी करेक्ट है। और भारत में डब्ल्यू एच ओ जो जी सी टी एम की अगर हम बात करते हैं, global centre for traditional medicine की जो फाउंडेशन हुई थी वो कब हुई थी? 13 नवंबर 2020 को, और 5वें आयुर्वेदिक दिवस के रूप में मनाया गया था। और ये दुनिया भर में आयुष प्रणालियों की स्थापना करेगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, 2022 के लिए यूएस अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? Who will be awarded the US international women of courage award for 2022? Option A है किरण बेदी, ऑप्शन बी है रिजवाना हसन, ऑप्शन सी है निर्मला सीतारमण, ऑप्शन डी है फ्लोरेंस माइकल, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. इस क्वेश्चन नंबर 10 है एंड आंसर इज बी। किसे मिलेगा? रिजवाना हसन को मिलेगा इंटरनेशनल वुमेन्स करेज प्राइज 2022। और ये बांग्लादेश की अटर्नी एंड, अ, पर्यावरणविद है और दुनिया भर की 12 महिलाओं में शामिल है जो अपने समुदाय में बदलाव लाने का साहस रखती हैं। और ये अवार्ड कब दिया गया है? 14 मार्च 2022 को। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, धूम्रपान निषेध दिवस कब मनाया जाता है? When is the no smoking day celebrated? Option A है सेवन्थ मार्च, ऑप्शन बी है नाइन मार्च, ऑप्शन सी है नाइन मई, ऑप्शन डी है नाइन अप्रैल, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, answer is B. कब मनाया जाता है? नौ मार्च को मनाया जाता है। और पहली बार धूम्रपान निषेध दिवस कब मनाया गया था? 1984 में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देश में पहली बार किस राज्य के वित्त मंत्री ने, ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसके की पॉइंट जो आपको बताए जाएंगे वो साथ साथ आपने नोट करने हैं। पहली बार किस राज्य के वित्त मंत्री ने गोबर से बने ब्रीफकेस में बजट पेश किया? For the first time in the country the finance minister of which state presented budget in the briefcase made of cow dung? Option A है बिहार, ऑप्शन बी है हरियाणा, ऑप्शन सी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है and answer is C, Chhattisgarh. कहाँ के सीएम? छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने 2022-23 का बजट पेश किया है और ऊपर संस्कृत में क्या लिखा है? गोमय वस्ते लक्ष्मी। इस ब्रीफकेस के ऊपर क्या लिखा गया है? गोमय वस्ते लक्ष्मी। इसका मीनिंग क्या होता है? गोबर में लक्ष्मी का वास होता है। और ख़ास बात क्या रही इसकी? रायपुर गोकुल धाम गोठान में काम करने वाली महिलाओं का जो स्वयं सहायता समूह है, जिसका नाम क्या है? एक पहल। आपने इस जो स्वयं सहायता समूह है इसका नाम याद रखना है, क्या नाम है? एक पहल। इन्होंने इस ब्रीफ ब्रीफ केस को कितने दिन में रेडी किया है? दस दिन में इसे तैयार किया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस संस्थान ने role of labour and India's development पुस्तक का विमोचन किया है? Which institute release the book role of labour in India's development? Option A है श्रम और रोजगार मंत्रालय यानी ministry of labour and employment, option B है रेलवे मंत्रालय ministry of railway, option C है सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ministry of information and technology, option D है परिवहन मंत्रालय ministry of transport, option E है none of the above and more than one of the above. Yes, question number thirteen है एंड आंसर इज, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। Yes, answer is A, ministry of labour and employment. And union minister of labour and employment ने इस बुक का विमोचन किया है और ये बुक जो है वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान द्वारा प्रकाशित की गई। And next question is, BBIN motor वाहन समझौता भारत और किस देश के बीच में हुआ? BBIN motor vehicle agreement was signed by India and which country? Option A है Bhutan, Bangladesh, Indonesia, Nepal. Option B है Bharat, Bangladesh, Britain. Option C है Bharat, Nepal, Myanmar. Option D है Bharat, Pakistan, Afghanistan. Option E है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me, जल्दी से आंसर दीजिए। Yes, answer is A, answer is A, Bhutan, Bangladesh, Indonesia और नेपाल के बीच में हुआ है ये समझौता। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, साहित्य अकेडमी का साहित्य उत्सव 10 से 15 मार्च 2022 तक दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। इस कथन पर, इन निम्न कथनों पर विचार करें। Sahitya Akademi Sahitya Utsav is being organise in Delhi from nine ten to fifteen March two thousand twenty two. Consider the following statement. Option A है, इस महोत्सव की शुरुआत संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन मेघवाल द्वारा की गई। The festival was started by Arjun Meghwal, minister of state of for culture. Option B है, 24 भारतीय भाषाओं का प्रतिनिधित्व 26 युवा लेखक करेंगे। 26 young writer representing 24 Indian languages. Option C है, यह त्यौहार भारत की आज़ादी के 75वीं वर्षगांठ के रूप में मनाया जा रहा है। This festival is being celebrate on the twenty fifth anniversary of India's independence. Option D है उपरोक्त सभी। ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 15 है and answer is D, all of the above. And next question is, Swachh Bharat mission के तहत बिहार के पहले कचरा मुक्त शहर का दर्जा किसे मिला है? Who has got the status of first garbage free city of Bihar under Swachh Bharat mission? Option A है जमुई, ऑप्शन बी है सुपौल, ऑप्शन सी है भोजपुर, ऑप्शन डी है दरभंगा, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. Question number 16 है and answer is B, Supaul. किस गांव को मिला है? सुपौल गांव को। केंद्रीय शहरी मंत्रालय ने प्रमाण पत्र जारी किया है जिसमें स्वच्छ भारत मिशन शहरी में रैंकिंग जो है सुपौल को क्या मिला है? 1 स्टार मिला है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में किस राज्य में भारत के सबसे बड़े तैरते सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया है? ये one of the most important question. In which state India's largest floating solar power plant has been inaugurated recently? Option A है कर्नाटक, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है केरल, ऑप्शन डी है उड़ीसा, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. Question number 17 है, आंसर इज बी, तमिलनाडु। कहाँ पर? तमिलनाडु में। तमिलनाडु के सीएम स्टालिन ने इसको इनोग्रेट किया है। और ये कहाँ पर? तमिलनाडु के किस स्थान पर होगा? थूथीकुंडी। आपने जो प्लेस है उसका नाम याद रखना है, थूथीकुंडी जो प्लेस पड़ता है कहाँ पर? तमिलनाडु में। और 150 करोड़ की लागत से इसे बनाया जाएगा। कंपनी की अगर हम बात करें कौन सी कंपनी इसको बनाएगी? Southern petrochemical. और इसे बेनिफिशियल मतलब बेनिफिट क्या होगा जो तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र यहाँ पर लगाया गया है? देखो, जब पानी के ऊपर इसे बनाया जाएगा तो इससे क्या होगा, जो पानी का वाष्पीकरण होता है, ठीक है, क्योंकि पानी का वाष्पीकरण होता है तो वो क्या होगा, कम होगा। और इससे दूसरा बेनिफिट क्या होगा, इससे हमें क्लीन एनर्जी मिलेगी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, 11 मार्च 2022 को किस संस्थान ने सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया? Which institution celebrate thirty seventh foundation day on March 11 2022? Option A है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, defence research and development organisation. Option B है राष्ट्रीय अपराध record bureau, national crime record bureau. Option C है भारतीय अनुसंधान अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान, Indian space research organisation. Option D है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, central statistical organisation. Option E है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 18 है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। So answer is B, national crime record bureau ने अपना थर्टी सेवन्थ जो है वो स्थापना दिवस मनाया है। कब? 11 मार्च 2022 को। और अगर हम बात करते हैं कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की स्थापना कब हुई थी, 11 मार्च 1986 को इसकी स्थापना हुई थी। और ये किस मंत्रालय के अधीन काम करता है? तो होम मिनिस्ट्री यानी गृह मंत्रालय के अधीन ये काम करता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, 10 मार्च 2022 को मध्य प्रदेश के किस स्थान पर प्रदेश का पहला ड्रोन स्कूल का शुभारंभ किया गया? At which place of Madhya Pradesh the state's first drone school has been launch by tenth of March 2022? Option A है भोपाल, ऑप्शन बी है ग्वालियर, ऑप्शन सी है इंदौर, ऑप्शन डी है जबलपुर, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर 17 है। Yes, answer is B, Gwalior. कहाँ पर? ग्वालियर में। और इसका पर्पस क्या रहेगा? ड्रोन के द्वारा फसल का मूल्यांकन करना यानी वैल्यूएशन करना और कीटनाशक या फिर जो फर्टिलाइज़र है उनका छिड़काव करना। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में किसे आर्थिक विकास संस्थान का निर्देशक नियुक्त किया गया है? Recently who has been appointed as the director of institute of economic development? Option A है प्रतीक सिन्हा, ऑप्शन बी है चेतन घाटे, ऑप्शन सी है संजय वर्मा, ऑप्शन डी है संदीप ठाकुर, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. इस क्वेश्चन नंबर 20 है and answer is B, Chetan Ghate. किसे अपॉइंट किया गया है? चेतन घाटे को। और जो चेतन घाटे हैं ये मेंबर रह चुके हैं आरबीआई के जो फर्स्ट मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनी थी कब? 2016 से 2020 के बीच में। And who got Mahalanobis memorial gold, gold medal for the best research economics in the country under the age of 45। And next question is, Bihar police ने राज्य में गंभीर अपराध के अपराधियों की गिरफ्तारी और शराबबंदी की कार्यवाही को लेकर कौन सा अभियान चलाया है? Which campaign has been launched by the Bihar police for the arrest of criminals of serious crime in the state and the for the action of the provision? Option A है ऑपरेशन वज्र, ऑप्शन बी है ऑपरेशन प्रहार, ऑप्शन सी है ऑपरेशन इंद्रधनुष, ऑप्शन डी है ऑपरेशन इंद्रजाल, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 21 है and answer is B, operation Prahar. Next question is, हाल ही में जारी वी डेम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 में कौन शीर्ष स्थान पर रहा? Who has top the recently release V Dem democracy report 2022? Option A है स्वीडन, ऑप्शन बी है डेनमार्क, ऑप्शन सी है नॉर्वे, ऑप्शन डी है जापान, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर 22 है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। Answer is A Sweden. Top position पे कौन रहा है? स्वीडन रहा है। सेकंड पे डेनमार्क रहा है, थर्ड पे नॉर्वे रहा है और अगर हम फोर्थ बात की, फोर्थ की बात करें तो जापान रहा है। और अगर हम बात करते हैं इंडिया की, इंडिया की पोजीशन क्या रही इस रिपोर्ट में? इंडिया जो रहा है, इंडिया की नाइन्टी थर्ड पोजीशन रही है। कौन सी रही है? नाइन्टी थर्ड पोजीशन रही है इंडिया की। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में इसरो यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम के लिए कितने छात्रों का चयन करेगा? Recently how many students will be selected for ISRO young scientist programme? Option A है 200, ऑप्शन बी है 150, ऑप्शन सी है 250, ऑप्शन डी है 100, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, और ये जो प्रोग्राम है क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए होता है। इसरो जो यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम है जिसे युविका के नाम से भी जानते हैं। यस, आंसर इज बी 150। कितने स्टूडेंट? 150, 150 जो स्टूडेंट्स हैं उनको उनका सिलेक्शन किया जाएगा। और इसरो का ये प्रोग्राम 16 मई से 28 मई 2020 को आयोजित होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार डिजिटल भूमि अभिलेखों की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करेगी? Recently which state government will start door step delivery of digital land record? Option A है हरियाणा, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है महाराष्ट्र, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर 24 है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। Yes, answer is C Bihar. Bihar सरकार जो है राजस्व और भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने अनाउंस किया है कि बिहार देश का पहला स्टेट होगा जो लोगों को जो लोगों को डिजिटलाइज लैंड डॉक्यूमेंट घर पर ही देगा और इससे जो है लोगों को चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे किसी भी ऑफिस के। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, 8 मार्च 2022 को भारत का पहला 100% महिला स्वामित्व वाला औद्योगिक पार्क कहाँ पर खोला गया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है जिसको आपने अच्छे से नोट करना है। Where has India's first 100% female owned industry park open on March 8 2022? Option A है जयपुर, ऑप्शन बी है चंडीगढ़, ऑप्शन सी है हैदराबाद, ऑप्शन डी है मुंबई, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. ये क्वेश्चन नंबर 25 है, जल्दी से आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में।
Answer is C. कहाँ पर? हैदराबाद में। और यहाँ पर जो है हैदराबाद की अगर हम बात करें, 25 यूनिट का ये एक तरह से, अ, इंडस्ट्रियल पार्क खोला जाएगा और 250 करोड़ की लागत से। और जो 25 यूनिट है उनकी ओनरशिप किसके पास होगी? महिलाओं के पास होगी। और फिक्की के जो महिला संगठन है उसके द्वारा इसे ओपन किया जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता योजना शुरू करने की घोषणा की है? Recently which state government has announce to start Matrishakti Udyamita Yojana? Option A है हरियाणा, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है राजस्थान, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर 26 है। Yes, answer is A Haryana. Haryana सरकार में सीएम मनोहर लाल खट्टर ने 8 मार्च 2022 को, जिस दिन हरियाणा का बजट आया था, यानी कि इंटरनेशनल वुमेन्स डे वाले दिन, बजट पेश करते हुए घोषणा की किसके लिए? मातृशक्ति जो योजना है वो चलाई जाएगी महिलाओं के लिए। इस जो योजना का पर्पस क्या रहेगा? एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देना है और 5 लाख से कम सालाना आय पर क्या दिया जाएगा? 3 लाख रुपए लोन दिए जाएंगे महिलाओं को। और जो, अ, हरियाणा है, हरियाणा, अ, राज्य ने एक प्राइज और चलाया है किसके लिए? महिलाओं के लिए, Sushma Swaraj. And next question is, हाल ही में बिहार कृषि विश्वविद्यालय मीडिया सेंटर में बनी किस डॉक्यूमेंट्री फिल्म को एग्री फिल्म फेस्टिवल में राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? Which documentary film recently made in Bihar Agriculture University Media Centre है receive the national award in agri film festival? Option A है बालिका वधू, ऑप्शन बी है उम्मीद ए होप, ऑप्शन सी है ड्रैगन फ्रूट, ऑप्शन डी है दास्ता, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 27 है and answer is C dragon fruit. और अगर हम बात करें, अ, ये जो फेस्टिवल है वो कहाँ पर होता है? हैदराबाद में होता है। And next question is, the health mission had launch which edition of the intensified mission Indradhanush, जिसे आई, जिसे T M I in Feb second 2022, यानी कि ऑप्शन ए है, अ, 4.0, ऑप्शन बी है 3.0, ऑप्शन सी है 20, ऑप्शन डी है 5, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer में क्वेश्चन नंबर 28 है and answer is A, answer is A 4.0। और ये जो मिशन है union ministry of health and family welfare doctor Mansukh Mandaviya ने 7 फरवरी 2022 को वर्चुअली लॉन्च किया था और इसके ये जो मिशन है वो 3 राउंड में कंप्लीट होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ट्रांसजेंडर समुदाय और भिखारियों के कल्याण के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा शुरू की गई योजना का नाम बताएं। Name the scheme launch by the Ministry of Social Justice and Empowerment for welfare of transgender community and beggar. Option A है स्माइल, ऑप्शन बी है उम्मीद, ऑप्शन सी है मातृत्व, ऑप्शन डी है बालिका, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. Yes, answer is A, smile. And smile stand for support for marginalized individual for livelihood and enterprise. And next question is, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार राजस्व और भूमि विभाग भूमि विवाद, विवाद को ख़त्म करने के मामले में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? According to recent report department of revenue and land reform, which district of Bihar, Bihar is first place in the matter of ending the land dispute? Option A है औरंगाबाद, ऑप्शन बी है मुंगेर, ऑप्शन सी है पटना, ऑप्शन डी है गया, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 30 है and quickly answer me in the comment section. Answer is B, Munger जिला जो है वो फर्स्ट पोजीशन पे है। अगर सेकंड की बात करें शेखपुरा है और थर्ड पोजीशन पे पश्चिमी चंपारण है। And next question is, Bihar में कहाँ पर देश का पहला आरजीबी लेजर प्रोजेक्टर वाला तारामंडल बनाया जाएगा? Where will be country's first RGB laser projector planetarium be built in Bihar? Option A है नालंदा, ऑप्शन बी है पटना, ऑप्शन सी है समस्तीपुर, ऑप्शन डी है गया, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number thirty first है and answer is B Patna. कहाँ पर बनाया जा रहा है? पटना पे। और R G B stand for red green and blue. और इसका जो नाम है वो क्या दिया गया है? इंदिरा गांधी तारामंडल इसका नाम दिया गया है और देश का पहला तारामंडल होगा जिसमें इस टेक्निक को यूज़ किया जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जनवरी 2022 में भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर खोला गया? Where was India's largest electric vehicle charging station open in January 2022? Option A है पटियाला, ऑप्शन बी है गुरुग्राम, ऑप्शन सी है मेरठ, ऑप्शन डी है जयपुर, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, question number 32 है and quickly answer me. Yes, answer is B Gurugram. कहाँ पर ओपन किया गया? गुरुग्राम में देश का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग। और यहाँ पर जो है एक साथ जो 100 व्हीकल है उसको चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर 121 इलेक्ट्रिक जो, अ, चार्जर है, व्हीकल चार्जर लगाए गए हैं और ये 24 घंटे में, अ, 1000 गाड़ियाँ यहाँ पर चार्ज हो सकती हैं। और एक और यहाँ पर एक क्वेश्चन, अ, मतलब मेरे पास, अ, कमेंट आते रहते हैं काफ़ी कैंडिडेट के कि बुक्स कौन सी लें या फिर बुक लें या ना लें, ठीक है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं बुक्स के बारे में। अगर बुक्स की बात करें, आपको कोई भी यूट्यूबर बोले या फिर कोई टीचर कहे कि आपको बुक्स की ज़रूरत नहीं है, देखिए जो बुक्स होती हैं वो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए मस्ट होती हैं।
बुक्स को जो है वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो थ्योरी की बुक्स हो चाहे आपका वो प्रैक्टिस सेट हो। जो वीडियोस होती हैं वो आपको एक्स्ट्रा हेल्प करती हैं, यानी कि जो बुक्स में आपको नहीं मिल पाता वो वीडियोस में मिल जाता है, अगर वीडियोस में जो नहीं है वो आपको बुक में मिल जाएगा। तो बुक जो आपने है वो फॉलो करनी ज़रूरी है, आप बुक भी लीजिए और साथ में आपका जो प्रैक्टिस सेट है वो भी लीजिए, और जो वीडियोस आप फॉलो करते हैं उनको एज इट इज़ फॉलो करते जाइए। और बुक्स के ऊपर मैं एक वीडियो भी बनाऊंगी कि बुक्स कौन सी अच्छी है, कौन सा प्रैक्टिस सेट आपने लेना है, तो जल्द ही उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी। और इसमें काफ़ी जो कैंडिडेट है वो हिंदी मीडियम से है कि हिंदी मीडियम के लिए कौन सी बुक बेटर रहती है, तो जल्द ही इसके ऊपर वीडियो आएगी, आप वहाँ से देख सकते हो। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, हाल ही में प्रधानमंत्री के पंजाब दौरे के दौरान सुरक्षा चूक की जांच करने के लिए किसकी अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई? Recently during the visit of prime minister Prime Minister to Punjab, a committee was constituted under whose chairmanship is in, investigate the security lapse. Option A है एस चक्रवर्ती, ऑप्शन बी है सुधीर कुमार सक्सेना, ऑप्शन सी है अमित शाह, ऑप्शन डी है राजनाथ सिंह, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the. ये मुद्दा काफ़ी न्यूज़ में बना रहा है, तो आई थिंक आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। Yes, answer is B, Sudhir Kumar Saxena. And next question is, हाल ही में शरद सागर को Harvard graduate school of education में छात्र संघ का अध्यक्ष चुना गया है, इसका संबंध कहाँ से? Recently Sharad Sagar has been appointed as the president of the student union at Harvard Graduate School of Education, where are they related to? Option A है गुजरात, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है तमिलनाडु, ऑप्शन डी है केरल, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. Answer is B, Bihar. कहाँ से हैं ये? बिहार से हैं। और Harvard graduation school of education में पढ़ रहे फिफ्टी कंट्रीज़ के फिफ्टी कंट्रीज़ के मोर देन ट्वेल्व थाउजेंड स्टूडेंट्स ने इसे अपना अध्यक्ष चुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बिहार के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल कौन है? Who has become the first transgender constable of Bihar? Option A है रचित राज, ऑप्शन बी है सागर सिंह, ऑप्शन सी है अमित कुमार, ऑप्शन डी है सूर्य राज, ऑप्शन ई है none of the above and more than one of the above. Yes, quickly answer me. And thirty fifth question and last question है हमारा। आंसर इज ए, रचित राज। जो रचित राज है बिहार के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल है और इन्हें देश के पहले ट्रांसमैन सिपाही का टाइटल भी मिला है। और इनका पहले नाम क्या था? रचना नाम से जाने जाते थे, देन इन्होंने अपना नाम किया है रचित राज।